नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स में रहे टॉपिक India और यूके के फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को एक क्वेश्चन के फॉर्म में डिस्कस करेंगे और हम ये जानेंगे कि क्या-क्या फ़ायदा होगा India और यूके दोनों को इस फ्री ट्रेड अग्रीमेंट से। तो चलिए अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमारा कहता है कि हमें कमेंट करना है, टिप्पणी करनी है India और यूके के फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के पे और इसके आर्थिक महत्व पे, यानी इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस पे। हम आंसर की शुरुआत करेंगे फ्री ट्रेड अग्रीमेंट की डेफिनेशन देते हुए। एक मुक्त व्यापार समझौता होता क्या है? दो या दो से अधिक देशों के बीच वस्तुओं सेवाओं में आयात और निर्यात की बाधाओं को कम करने का जो एक समझौता होता है उसे मुक्त व्यापार समझौता कहते हैं। दो देश ऐसी पॉलिसीज बनाते हैं एक दूसरे से अग्रीमेंट करके जिससे आपस में इनका जो ट्रेड है वो स्मूथ चलता रहे, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस ना रहें और काफ़ी आराम से इनका आपसी व्यापार चलता रहे। अब हम करंट का टॉपिक, करंट की एक न्यूज़ मेंशन करेंगे जो कि है India और यूके ने अपने इकोनॉमिक टाइज यानी कि आर्थिक संबंधों को मजबूत करने के लिए नेगोशिएशन लॉन्च किया है फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के लिए, जो कि 2022 तक पूरा हो जाएगा। लेकिन तब तक दोनों कंट्रीज सोच रही हैं कि वो एक इंटरिम या अंतरिम फ्री ट्रेड अग्रीमेंट, अंतरिम मुक्त व्यापार समझौता शुरू करते हैं जिससे कि दोनों के बीच के टैरिफ को कम करने में मदद मिलेगी। India और यूके का एम है कि 2030 तक अपने बायलैटरल टाइज को, द्विपक्षीय व्यापार को 100 बिलियन डॉलर तक पहुंचाना है। अब ये जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होगा ये खाली गुड्स और सर्विसेज को नहीं कवर करेगा, ये कवर करेगा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को, जीआई टैक्स को, सस्टेनेबिलिटी को, डिजिटल टेक्नोलॉजी को और एंटी करप्शन के इश्यूज को भी। फिर हम जानेंगे कि India और यूके के फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के क्या-क्या फ़ायदे होंगे। तो पहले हम देखेंगे India के लिए इसके क्या-क्या फ़ायदे होंगे। तो India में कपड़ा, चमड़ा और जूते के क्षेत्र में रोजगार बढ़ेगा। ये तीनों सामान India में मैन्युफैक्चर होते हैं और यूके में एक्सपोर्ट होते हैं। तो जब एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो ये लेबर इंटेंसिव तीनों सेक्टर, इनमें लेबर की भी डिमांड बढ़ेगी और लेबर की डिमांड बढ़ेगी तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। उसके बाद हमारा दूसरा फ़ायदा ये होगा कि समुद्री निर्यात बढ़ेगा। जो मरीन प्रोडक्ट्स हैं वो यूके में काफ़ी अच्छे लेवल पे India से एक्सपोर्ट होने लगेंगे और मरीन एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा और फिर इस तरीके से इस क्षेत्र में भी रोज़गार बढ़ेगा। फिर सर्विस सेक्टर में आईटी इंडस्ट्री है, नर्सिंग है, हेल्थ केयर है, आयुष एजुकेशन, इन सारी इंडस्ट्रीज़ में भी एक्सपोर्ट बढ़ेगा। सर्विस सेक्टर की डिमांड यूके में बढ़ेगी। सर्विस सेक्टर की डिमांड जब बढ़ेगी तो यहाँ पे India में भी इस सेक्टर में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और यूके में इसका एक्सपोर्ट बढ़ेगा। उसके बाद चौथा पॉइंट ये है जो कि UK United Nation Security Council का संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का एक स्थायी सदस्य है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पाँच परमानेंट मेंबर हैं, एक उसमें से यूके है, बाकी चार कौन है आप कमेंट में बताइए। Being a permanent member of United Nation Security Council, UK क्या करेगा, जो India के वैश्विक लेवल के मुद्दे हैं उनको काफ़ी हाईलाइट में लेकर के आएगा, जैसे कि चाइना का अग्रेशन हो गया बॉर्डर पर, और उसके अलावा ये जो India की डिमांड है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बनने की, उसमें अपने स्थायी सदस्यता की, वो भी सपोर्ट करेगा यूके। उसके बाद यूके के लिए क्या फ़ायदा होगा हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि UPPSC mains और प्री के लिए 2022 के लिए स्टडी फॉर civil services के बैचेस स्टार्ट हो गए हैं। आप उन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे आपको सारा स्टडी मटेरियल मिलेगा, आपकी होलिस्टिक प्रिपरेशन होगी, वन टू वन गाइडेंस मिलेगा, mains answer writing practice भी होगी और आपके आंसर को रिव्यू भी किया जाएगा। तो आप अपनी तैयारी को और मजबूत करने के लिए नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल करके आप पेड ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आते हैं अपने आंसर की तरफ वापस। तो यूके के लिए क्या फ़ायदा होगा हम देखेंगे। तो ब्रेग्जिट के बाद से यूके को इंडिविजुअली उन देशों के साथ संबंध बनाने पड़ रहे हैं जिनके साथ उसके अच्छे संबंध हुआ करते थे यूरोपियन यूनियन का मेंबर होने पे। और India काफ़ी अच्छा पार्टनर यूके का शुरू से ही है। India में करीब 600 से ज़्यादा यूके की कंपनीज हैं जो कि बहुत ही अच्छे लेवल पर मिलियन ऑफ पीपल को एम्प्लॉय करती हैं। और उसके बाद ये जो एक तो एम्प्लॉयमेंट यूके की कंपनियां दे रही हैं, साथ ही साथ ये हो रहा है कि इसमें प्रोडक्शन काफ़ी कर रही हैं। India में स्टैब्लिश होकर वो प्रोडक्शन भी बढ़ा रही हैं, India के आत्मनिर्भर भारत के विजन को भी सपोर्ट कर रही हैं। जब India में प्रोडक्ट बना रही हैं कंपनी, जैसे आपकी हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गई, ग्लैक्सो स्मिथ क्लिन हो गई, तो हंड्रेड एंड टेन प्लस कंट्रीज़ में यहाँ से सामान एक्सपोर्ट होता है, India का एक्सपोर्ट भी बढ़ रहा है। तो पहले से ही काफ़ी अच्छे रिलेशंस हैं। दूसरी चीज़ यह है कि India के साथ मजबूत रिलेशन यूके की, ब्रिटेन की ये इंडो पैसिफिक हिंद प्रशांत क्षेत्र में भी पकड़ बनाए रखेंगे। अब यूके ऑकस का भी पार्टनर बन चुका है, तो इसमें भी इसको फ़ायदा मिलेगा इंडो पैसिफिक रीजन में अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए। और इससे फ़ायदा ये भी होगा कि यूके के पास काफ़ी अच्छी पावर है, तो इस एरिया में जो भी रीजनल कैलमिटीज़ वगैरह होंगी उसमें भी यूके काफ़ी अच्छे तरीके से India को सपोर्ट करेगा। और यूके और India दोनों चौथी और पांचवी और छठी नंबर की इकनॉमीज़ हैं, तो इनके बीच जितना अच्छा संबंध इकोनॉमिक तौर पे होना चाहिए वो अभी नहीं है, पर ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हो जाने से इनके इकोनॉमिक टाइज और भी ज़्यादा मजबूत होंगे। अब चैलेंजेस क्या क्या हैं, तो सबसे पहला ड्रॉबैक यही है कि जो लॉन्च हो रहा है ये एक इंटरिम फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है, और इंटरिम फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का ये नुकसान हो सकता है कि जो free trade agreement full fledge launch होगा इसको डिले हो सकता है। India और थाईलैंड के बीच एक interim free trade agreement launch हुआ था 2004 में, जो कि फिर कभी full fledge free trade agreement बन ही नहीं पाया। और डब्ल्यूटीओ का क्या है कि डब्ल्यूटीओ जो फॉर्मल अग्रीमेंट्स होते हैं उनको मान्यता देता है, तो हो सकता है इस इंटरिम फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को डब्ल्यूटीओ से मान्यता न मिल पाए।
हम फिर कंक्लूजन देंगे अपने आंसर को पूरा करने के लिए। तो कंक्लूजन में हम बताएँगे यूके की पोस्ट ब्रेग्जिट विदेश नीतियाँ भारत को एक प्राथमिकता वाले, एक प्रायोरिटी कंट्री के रूप में देखती हैं और भारत के लिए भी यूके के अत्यधिक खुले और प्रतिस्पर्धी बाजार में प्रवेश करने का ये एक अच्छा अवसर है, जो भारतीय स्टार्टअप को खुद को वैश्वीकरण करने का अवसर प्रदान करेगा। अब यूके की कंपनी तो ऑलरेडी में ऑलरेडी India में अच्छे से एस्टैब्लिश्ड है, India में एम्प्लॉयमेंट दे रही हैं और India में प्रोडक्शन कर रही हैं। अब India जो कि थर्ड नंबर का यूनिकॉर्न है, India में स्टार्टअप काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो India के स्टार्टअप्स को भी मौका मिलेगा यूके के कॉम्पिटिटिव मार्केट में जाने का, खुद को बढ़ाने का, एक ग्लोबल लेवल पे खुद को पहुँचाने का। India की कंपनीज को वहाँ जाने में ईजीली ईजी एक्सेस मिल जाएगी यूरोप के मार्केट की, यूके के मार्केट की। उसके बाद दूसरा पॉइंट हमारा कंक्लूजन का है कि India UK free trade agreement will provide opportunities for growth and employment to both countries and enhance accessibility to each other's market and will help businesses and startups to grow on a global level. जैसे हमने डिस्कस किया कि India की कंपनीज भी आसानी से यूके में आ पाएँगी, यूके की और कंपनियां India में आ पाएँगी, तो ग्लोबल लेवल पर दोनों जगह की कंपनीज को पहुँचने का मौका मिलेगा। इसके साथ हमने अपना ये आंसर कंप्लीट किया, जो India UK free trade agreement के पॉइंट्स थे उनको मेंशन किया, और आने वाले टाइम में हम और इंटरनेशनल के टॉपिक्स डिस्कस करते रहेंगे, तो बने रहिएगा वीडियो के साथ। Thank you for watching.